श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री वल्लभाधीश की जय। चौरासी वैष्णवन की varta. जय श्री कृष्ण। उनपचासवें वैष्णव रामानंद पंडित वार्ता प्रसंग दो। पाछे श्री आचार्य जी पृथ्वी परिक्रमा को पधारे। यहाँ श्री आचार्य जी के तिरस्कार सो रामानंद विकल हो ही गए। जहाँ तहाँ बाजार में खान पान करे, मर्यादा सब छूटी गई, परंतु इतनी मर्यादा रही जो कछु खान पान करे सो पहले यह कहे श्री गोवर्धन नाथ जी अरोग्यो, या प्रकार समर्पण करी के खाई। सो एक दिन रामानंद बाजार में चलियो जात हतो, सो एक हलवाई जलेबी करत हतो। सो ताजी देख के रामानंद ने मोल ले उही बाजार में कहियो श्री गोवर्धन नाथ जी अरोग्यो, या प्रकार समर्पण करी जलेबी खाई। सो जा समय रामानंद ने जलेबी shrinathji को अरोगाई ता समय श्री आचार्य जी shrinathji द्वार हते। shrinathji को राजभोग आयो हतो। सो समय भये श्री आचार्य जी भोग सराइवे को मंदिर में पधारे। तब आचमन मुख वस्त्र कराए। तब shrinathji के मुखारविंद में जलेबी को टूक देखी श्री आचार्य जी shrinathji सो कहे जो आज कछु उत्सव तो नहीं है, जलेबी कैसे अरोगे? तब shrinathji ने कही जो तिहारे सेवक ने मोको जलेबी अरोगाई है सो मैं अरोग्यो हूँ। तब श्री आचार्य जी ने कही जो कौन से वैष्णव ने जलेबी अरोगाई है? तब shrinathji ने कही रामानंद पंडित थानेश्वर गांव के ने अरोगाई है सो मैं अरोग्यो हूँ। तब श्री आचार्य जी कही जो मैं तो वाको त्याग करियो है, तुम वाकी समर्पी कैसे अरोगे? तब shrinathji ने कही मैं तुमको वचन दियो है, जाको तुम ब्रह्म संबंध कराओगे ताको मैं कबहू न छोड़ूंगो। ताते तुम त्याग करो, परंतु तुमने पहले मोको समर्पियो हो सो मैं वाको कैसे छोड़ूं? तब श्री आचार्य जी चुप बे रहे। पाछे अनोसर करी के श्री आचार्य जी मंदिर ते बाहर पधारे। तब दामोदर दास हरसानी सो कहे जो रामानंद पंडित के हाथ सो shrinathji जलेबी अरोगे और कहे मैं कैसे वाको छोड़ूं? तब दामोदर दास ने पूछी जो महाराज आप याको त्याग कियो है और shrinathji पक्ष करी है, सो वाह जीव को अंगीकार कब करोगे? तब श्री आचार्य जी ने कही जो अब वैष्णव को अपराध न करोगे तो वाको लक्ष्य जन्म में अंगीकार करूँगो। कहा भयो जो shrinathji जलेबी अरोगे तो। पाछे एक वैष्णव shrinathji के दर्शन करी के थानेश्वर गयो। तब रामानंद ने वो वैष्णव से पूछी जो कभू मेरी बात श्री आचार्य जी के आगे चली हती? तब वो वैष्णव ने कही जो तेरे हाथ की जलेबी shrinathji अरोगे। तब श्री आचार्य जी सो दामोदर दास हरसानी ने पूछी जो आप रामानंद को कब अंगीकार करोगे? तब श्री आचार्य जी ने कही जो आज पाछे जो वैष्णव को अपराध न करेगो तो लक्ष्य जन्म में अंगीकार करूँगो। इतनी बात चली हती। तब रामानंद प्रसन्न होई के कहो जो भलो लक्ष्य जन्म में मेरो अंगीकार करनो तो कह्यो। ता पाछे रामानंद की बुद्धि सुंदर भई, वैष्णव के अपराध ते डरपन लाग्यो। पंडिताई को अहंकार हतो ताते अपराध पर्यो, सो दैन्यता भई। पाछे स्वप्न द्वारा लक्ष्य जन्म भुगताई कृपा करी श्री आचार्य जी अंगीकार किए। सो रामानंद श्री आचार्य जी के ऐसे कृपापात्र भगवदीय हैं, ताते इनकी वार्ता कहाँ ताही कहिए। भाव प्रकाश। अंगीकार किए सो काहे ते श्री आचार्य जी वैष्णव को दंड देते हैं, सो शिक्षा को निज त्याग न्याही। जैसे माता पिता पुत्र को दंड देते हैं सो शिक्षार्थ ही, पुत्र को बुरा न करेंगे, तैसे ही जाननो। जो श्री आचार्य जी को अंतःकरण सो त्याग होई तो shrinathji वाके हाथ की सामग्री कबू न हरोगे, काहे ते श्री आचार्य जी के सेवक है। ताते जैसी इच्छा श्री आचार्य जी की होई ताही भांति shrinathji करे, काहे ते श्री आचार्य जी रंच अप्रसन्न होई तो श्री ठाकुर जी वाको कभू अंगीकार न करें। तो श्री आचार्य जी त्याग करे ताके हाथ की सामग्री श्री गोवर्धन धरण कैसे अरोगे। ताते श्री आचार्य जी के अंतःकरण को त्याग नहीं। ताते श्री आचार्य जी वेद मंत्र सो जल छिड़की के त्याग याही ते किए जो मर्यादा रीति सो त्याग है, सो लोगन को दिखाई वे को सब जाने जो त्याग है, परंतु लीला सृष्टि के जाने जो देवी है, सो तो श्री आचार्य जी के अंग रूप हैं। जैसे अंग को त्याग नहीं तैसे देवी जीव को त्याग नहीं। ताते shrinathji अरोगे। ताते श्री आचार्य जी अंतःकरण प्रबोध में कहे हैं। चांडाली चेदराज पत्नी जाता राज्ञा च मानिता, कदाचिद अपमाने अपि मूलतः का क्षति भवेत्। चांडाली चेदराज पत्नी मानवती जब भई तब अपमान हूँ होई, परंतु रानीपनो न जाई। मान अपमान तो होत ही है। और नवरत्न ग्रंथ में कहे, अज्ञानाद अथवा ज्ञानात् कृतमात्म निवेदनम, यह कृष्ण सात्कृत प्राणे स्तेषां का परिदेवना। ज्ञान अज्ञान करी के जाको निवेदन भगवान में भयो, वह श्री कृष्ण को प्राण प्रिय भयो। वाको परि देवना दुख चिंता काहे की। ताते रामानंद द्वारा इतनो सिद्धांत प्रकट करन अर्थ आपू मर्यादा रीति सो त्याग किए। जैसे रास पंचाध्यायी में भक्तन को मान देखी अंतर्ध्यान भये, सो कहा छोड़ी गए। भक्तन को प्रभु छोड़े ही नहीं, बाहर ते उनके हृदय में जाई बैठे। तैसे ही सबके देखत त्याग कियो। सो वैष्णव को अपराध ऐसो भारी बताए और वैष्णव को बोलनो संभारी के काहे ते आश्रय अन्याश्रय सब वचन में है। उह बाई ने संसारी मनुष्य सो प्रसन्न होई के कहो, तुमने मोको जीवाई। तब श्री ठाकुर जी उठी गए और रजो शतरानी ते श्री आचार्य जी ने धृत मांग्यो सो न दियो और रात्रि को विनती करी सामग्री अरोगाई। ताते एक वचन अहंकार के सगरे धर्म को नाश करे। एक वचन प्रसन्नता के प्रभु तत्काल प्रसन्न होई। सो वैष्णव को संभारी के बोलनो यह जताए।
और महात्मी जीव है तिनको दृढ़ता जताए। पुष्टि मार्ग में अंगीकार कियो। श्री ठाकुर जी इतने पर न छोड़े, जलेबी अरोगे। समर्पणी को त्याग नाही। श्री ठाकुर जी के वचन दृढ़ किए, जो ब्रह्म संबंध की आज्ञा दिए। तब कहे, जिनको तुम ब्रह्म संबंध कराओगे ताको मैं न छोड़ूंगो। सो कहत हैं, यहाँ वचन सांची करी दिखाए। और वैष्णव को श्री गोवर्धन धरण यह जताए, जो रामानंद विकल बाजार की जलेबी मोको धरियो, सो मैं श्री आचार्य जी की कानी ते सेवक जानी अरोग्यो, तो आछी भांति सो सामग्री धरे, तिनकी बहुत प्रीति सो अरोगत हो। और यह जताए, यद्यपि रामानंद भ्रष्ट विकल भयो, सो shrinathji को समर्पी के खान पान करतो, इतनी मर्यादा नहीं छोड़ी। और जो वैष्णव असमर्पित खात हैं सो रामानंद सोहू गए बीते, त्याग उन्हीं को जाननो, ताते समर्पे बिना कछु न लेनो। और श्री आचार्य जी रामानंद को त्याग करी वहाँ रहे नाही, सो याही ते जो अंतःकरण को त्याग नाही, ताते आप वहाँ रहते तो विनती करी फेरी प्रसन्न करतो, तो इतनो सिद्धांत काहे ते प्रकट होई। और श्री आचार्य जी shrinathji द्वार होई तब ही जलेबी रामानंद अरोग आवे। ताको कारण यह जो सगरे वैष्णव रामानंद को त्याग भयो जाने हैं, सो दिखाए त्याग नाही, रामानंद तो shrinathji के पास बैठे हैं, यह जताए। जो लौकिक वैदिक देह वहाँ विकल भई है, जाको त्याग किए। अलौकिक आधिदैविक देह श्री गोवर्धन धरण पास ही है, सो सेवा करत हैं, इत्यादि भाव प्रकट भय दिखाए।
vallabh वैष्णव सदा सुहागी, जो श्री vallabh शरणे आवे सो पूरण बड़ भागी। गल तुलसा की माला सोहे, भाले तिलक रसाला। तापर वल्लभी मुद्रा सोहे, मुख बोले गोपाला। तन मन धन वैष्णव पर वारूं, गाऊं श्री गिरधर लाला। आज सभा में पूर्ण रहत हैं सूरदास नंद लाला। vallabh वैष्णव सदा सुहागी।
जय श्री कृष्ण।